मंदसौर के सपानिया गांव स्थित एक गोदाम में 1000 कट्टों में भरी लगभग 30 टन नकली खाद पकड़ी गई है। गोदाम मालिक रंजीत सिंह और मदन सिंह, पिता करण सिंह निवासी सपानिया थाना गरोठ फरार है। एसपी अनुराग सुजानिया साहब के मार्गदर्शन एवं एसडीओपी गरोठ श्रीमती सोनू परमार के नेतृत्व में दबिश देकर कार्रवाई की गई थी, जहां से विभिन्न ब्रांड के खाली बोरे भी बरामद किए गए हैं। देखिए रिपोर्ट।
जैसा कि आपको विदित तो अभी बुआई का समय चल रहा है और खाद की खपत काफ़ी ज़्यादा डिमांड में चल रही है। तो इस संदर्भ में मुखबिर सूत्रों को तंत्र को एक्टिवेट किया हुआ था। तो आज सुबह सुबह सूचना मिली थी कि गरोठ भानपुरा क्षेत्र में कहीं ना कहीं पे अवैध जो नकली खाद जो होती है उसका पैकेजिंग और उसको सोर्सिंग की जा रही है। उसी संदर्भ में थोड़ा और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की गई और जब इन्फॉर्मेशन पुख्ता पाई गई तो उसमें एसडीओपी गरोठ के लीडरशिप में थाना गरोठ और थाना भानपुरा की टीम, जॉइंट टीम भेजी गई, क्योंकि उसमें सपानिया गांव जो कि थाना गरोठ में पड़ता है, वहाँ पे एक गोडाउन पे रेड की गई। उसमें करीब 1200 कट्टे, करीब 25 किलो प्रत्येक कट्टे का वजन था, यानी कि 30 टन नकली खाद बरामद की गई है। इसमें विभिन्न ब्रांड के खाद के कट्टे मिले हुए थे वहाँ पे। साथ ही साथ उस जगह पे और सर्चिंग की गई। सर्चिंग में जो मछली की तस्करी में उपयोग में लाए जाने वाले जो बॉक्सेस होते हैं, आइस बॉक्सेस, वो भी प्राप्त हुए। और इसके साथ जब दबिश दी गई तो वहाँ पे से आरोपी भागने में सफल हो गए। इसमें थोड़ा और तफ्तीश की जा रही है। वहाँ पे कुछ नमक पैकेजिंग के भी, टाटा नमक पैकेजिंग के भी रैपर्स बरामद हुए हैं। तो इस संभावना व्यक्त की जा रही है कि वहाँ पे इसका भी शायद नकली नमक का भी पैकेजिंग होता है। अभी जो फरार आरोपी उनकी सरगर्मी से तलाश की जा रही है और अग्रिम विवेचना जारी है।
सर, कहाँ से ये सामान लाते थे और कुछ इसके बारे में कुछ जानकारी मिली है?
अभी कोई कंफर्म सोर्सेज नहीं है, हमारे पास इन्फॉर्मेशन है, बट एक बार आरोपी जब गिरफ्त में आएगा तभी अग्रिम आगे की जो इन्फॉर्मेशन है पुख्ता आ पाएगी सर।